हेलो दोस्तों, Free Indian Coaching में आप सभी का स्वागत है। तो इस वीडियो में हम लोग सामाजिक विज्ञान प्रथम मूल्यांकन प्रपत्र को सॉल्व करने
वाले हैं, यानी कि आपको सॉल्यूशन प्रोवाइड करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और इसके पहले हम लोग गणित का सॉल्व कर चुके हैं प्रथम मूल्यांकन प्रपत्र यानी कि प्रश्न पत्र। तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो की लिंक दी गई है, आप देख सकते हो, ठीक है। तो अभी आप सामाजिक विज्ञान का सॉल्यूशन देख लीजिए, आपको 20 अंक का परफेक्ट सॉल्यूशन बताया जाएगा यहाँ पर, ठीक है। और हमारे चैनल Free Indian Coaching पर कक्षा 8वीं से लेकर 12वीं तक सभी स्टूडेंट को हेल्प मिलती है, चाहे वो किसी भी एग्जाम दे रहा हो, कोई भी एग्जाम चल रहा हो, सभी का वीडियो आपको प्रोवाइड किया जाता है। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए पूर्णांक 20 अंक का आपका एक क्वेश्चन पेपर है और सामाजिक विज्ञान का है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर विद्यार्थी निर्देश दिए गए हैं तो इनको आप पढ़ लीजिएगा एक बार, ठीक है। और यहाँ पर विद्यार्थी का नाम और विद्यालय का नाम तो लिखना अनिवार्य रहता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए सही विकल्प का चयन करके कोष्टक में लिखना है आपको, यानी कि विकल्पीय क्वेश्चन है सभी। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संसद में कितने सदन होते हैं? तो इसका सही आंसर होगा बा नंबर का, क्योंकि दो सदन होते हैं भारतीय संसद में। इसके बाद है राज्य विधानसभा के लिए चुने गए व्यक्ति को क्या कहते हैं? तो उसे कहते हैं विधायक, यानी कि सा नंबर का सही आंसर हो जाएगा। इसके बाद बाद है तीसरा, राज्यसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है? तो 250 होती है राज्यसभा के सदस्यों की संख्या, ठीक है, आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो आ नंबर का इसका सही आंसर हो जाएगा। इसके बाद फोर्थ देखिए, राष्ट्रपति लोकसभा के लिए एंग्लो इंडियन समुदाय में कितने सदस्यों को मनोनीत कर सकते हैं? तो इसका आंसर होगा दो सदस्यों को, यानी कि दा नंबर का सही आंसर हो जाएगा। इस प्रकार आपके चार क्वेश्चन कंप्लीट हुए। अब बढ़ते हैं पांचवें क्वेश्चन की तरफ। तो पांचवा क्वेश्चन ध्यान से देख लीजिएगा। पांचवें क्वेश्चन में दिया गया है, अगर कोई दल सरकार बनाना चाहता है तो उसे लोकसभा के कम से कम कितने सदस्यों का समर्थन प्राप्त होना चाहिए? तो फिर इसका आंसर होगा बा नंबर का दो सौ बहत्तर सदस्य का, ठीक है। तो यहाँ पर आप बा नंबर लिख भी सकते हो, ठीक है, इस प्रकार। इसके बाद संसद के कार्य छठवें नंबर में देखिए, संसद के तो सभी कार्य हैं, कानून बनाना, कार्यपालिका पर नियंत्रण रखना, राष्ट्रीय सरकार का चुनाव करना, यानी कि उपयुक्तता, उपयुक्त सभी लगा दीजिए और यहाँ पर दा नंबर का आंसर आप लिख दीजिएगा, ठीक है। दा नंबर इस प्रकार आप लिख सकते हो, ठीक है। इसके बाद है सातवां क्वेश्चन। तो सातवें क्वेश्चन को ध्यान से देखिए, संसद, अ, संसाधन जो बिना किसी संशोधन के सीधे उपयोग किए जाते हैं, तो यहाँ पर इसका आंसर होगा प्राकृतिक संसाधन, यानी कि सा नंबर का यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। इसके बाद है आठवां, तो इसे भी ध्यान से देख लीजिए, संसाधनों का सफलतापूर्वक उपयोग कर उन्हें नवीकरण के लिए समय देना क्या कहलाता है? तो आठवें नंबर का बा नंबर का हो जाएगा सतत पोषण संरक्षण, ठीक है। इसके बाद है नौवां, तो नौवां देख लीजिए, यहाँ पर दिया हुआ है सौर ऊर्जा निम्न में से कौन सा संसाधन है? तो यहाँ पर इसका आंसर होगा नवीकरणीय संसाधन, यानी कि सा नंबर का सही हो जाएगा और आप यहाँ पर सा नंबर लिख भी सकते हो, ठीक है। इसके बाद है दसवां, विकास और उपयोग के आधार पर संसाधनों को कितने भागों में वर्गीकृत किया गया है?
तो यहाँ पर होगा इसका सही आंसर चार प्रकार, ठीक है, चार प्रकार इसका सही आंसर होगा। इसके बाद ग्यारहवां देख लीजिए, निम्न में से कौन सा कथन पेटेंट को सही तरीके से परिभाषित करता है? तो इसका आंसर होगा दा नंबर का उपयुक्त सभी, ठीक है। इसके बाद बारहवां देखिए, बारहवां क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए, बहुत ही इजी क्वेश्चन है और इन सभी प्रश्नों को आपको याद कर लेना है। किसी मूल अधिकार को भारतीय संविधान की आत्मा कहा गया है, तो यहाँ पर इसका आंसर होगा संवैधानिक उपचारों का अधिकार, ठीक है, दा नंबर का आंसर हो जाएगा। इसके बाद तेरहवां है, हमारे संविधान में नागरिकों को कितने मौलिक अधिकार अधिकार प्रदान किए गए हैं? तो ये तो सभी को पता होगा, है ना। तो यहाँ पर देखिए छह मौलिक अधिकार, छठवें नंबर मतलब बा नंबर का आंसर हो जाएगा। तेरहवें का बा नंबर का आंसर लगा दीजिए और यहाँ पर बा नंबर लिख भी दीजिए, ठीक है। इस प्रकार आपका तेरहवां क्वेश्चन भी कंप्लीट हुआ। इसके बाद चौदहवां क्वेश्चन देखते हैं। तो चौदहवां क्वेश्चन भी आसान है। तो यहाँ पर दिया गया है चौदहवें क्वेश्चन में, सामाजिक उपाधियों का निषेध किस मूल अधिकार से संबंधित है? तो इसका आंसर होगा आ नंबर का, ठीक है, समानता, आ नंबर का आंसर हो जाएगा। इसके बाद पंद्रह है, निम्न में से कौन एक धर्मनिरपेक्ष देश नहीं है? तो यहाँ पर इसका होगा सा नंबर का पाकिस्तान, ठीक है। फिर है धर्मनिरपेक्षता का अर्थ है, यानी कि सोलहवें नंबर का, तो यहाँ पर इसका आंसर होगा सा, सभी धर्मों का समान रूप से आदर करना, ठीक है। इसके बाद है सत्रहवां, तो यहाँ पर देखिए चौदह वर्ष से कम आयु के बच्चों से खतरनाक कार्य नहीं कराया जा सकता, इसका संबंध किस अधिकार से है? तो यहाँ पर इसका आंसर होगा बा नंबर का शोषण के विरुद्ध अधिकार से। अब अठारहवां है संसाधन के प्रकार, तो यहाँ पर इसका आंसर होगा उपयुक्त सभी, यहाँ पर आप दा नंबर लिख भी सकते हो, ठीक है। इसके बाद उन्नीसवां है, सामान्यतः प्रति वर्ष संसद में कितने सत्र होते हैं? ठीक है, तो इसका आंसर आपको लगाना है तीन सत्र, यानी कि बा नंबर का आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद लास्ट क्वेश्चन बचा है बीसवां, तो इसे भी देख लीजिए। इसमें पूछा गया है भारतीय संविधान का जनक किसे कहा गया? तो बा नंबर का भीमराव अंबेडकर जी को कहा गया। यहाँ पर आप बा नंबर लिख भी सकते हो। तो इस प्रकार आपको 20 आंसर, 20 में से 20 आपको नंबर मिल जाएंगे। आपको एकदम परफेक्ट सॉल्यूशन दे दिया है। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए। और यदि आपको अदर सब्जेक्ट के कक्षा आठवीं के वीडियो देखना चाहते हो तो एक बार आप इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में देखिए लिंक दी गई है, आप जिस भी वीडियो को देखना चाहते हो उस लिंक पर क्लिक करके देख सकते हो कक्षा आठवीं के प्रथम मूल्यांकन पेपर। Thank you. इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। Thanks for watching this video.